संगम नगरी में गंगा यमुना का जलस्तर लगातार बढ़ रहा है शुक्रवार की दोपहर 12 बजे फाफामों में जलस्तर खत्रे के निशान 84.734 मीटर को पार कर 84.78 पर बहुच गया जिससे कई संपर्क मार्ग भी डूब गए हैं हजारों घरों में पानी भरने से लोगों का पलायन जारी है आज दोपहर 12 बजे तक जलस्तर खत्रे के निशान 84.9 मीटर एवं नैनी 84.68 मीटर पर रहा लिकिन चार बजे की रिपोर्ट में फाफामों 84.9 मीटर खत्रे के निशान 84.1 मीटर पर पहुच गया इस समय लोगों को 2013 की बार का मंजर याद आने लगा है। सबसे भयंकर बार 1978 की रही है जबकि जिलाधिकारी संजे कुमार खत्री तीन बजे के लगभग बक्षी बांध पहुचकर बार का निरीक्षम किया और संबंधित अधिकारियों को निर्देश देते रहे अगराज में गंगा नभी का इस्तर खत्रे के लेवल से उपर है और ये आगे भी तीन दिन तक पानी बढ़ने की संबावना है। इसी के मदे नजर हम लोगोंने हमारे बार्ट शर्णालेयों को क्याशील कर दिया है और हमारे 14 बार्ट शर्णाले अभी बिलकुल पूरे तरीके से क्याशील है जहां पर लगभग 2700 लोग अभी रह रहे हैं और हमने हमारे बार्ट शर्णालेयों में हर तरह की सुईधा भ बड़ेगा और उनको सुरक्षी चैत्रों की तरफ जाने के लिए विकाए है। हमारी NDRF की काफी बड़ी टीम इस पे लगी है जिसमें 30 से ज़्यादा हमारे जवान और ऑफिसर्स हैं और काफी बड़ी संक्या हमारे पास नाव भी है जल पुलिस की हमारी पूरी टीम है तो हम बड़ी मुस्तेदी के साथ जो भी बाड़ ग्रास चैत्रों में लोग हैं उनको रेस्क्यू करने में भी लगे हैं आज 26 लोगों को जो की बाड़ के पानी से घिर चुके थे उनको रेस्क्यू भी किया गया है कंट्रोल रूम की रिपोर्ट के मुताबिक फाफामों में प्रती दो घंटे पर साथ सेमी, छक्तनाग में तीन सेमी, एवं नैनी में छे सेमी, बढ़ने की रफ्तार जारी है भरों में बार का पानी घुज गया बता दे की 1978 की बार में उच्चितम जलस्तर फाफामों में 87.980 म, छतनाग में 88.03 म, एवं नैनी में 87.990 म पर रहा है जबकि 2013 की बार में उच्चितम जलस्तर फाफामों में 86.820 म, छतनाग में 8.04 म, एवं नैनी में 86.600 म पर रहा है बद्द्दी खेला निकारी है और सहर उतरी से जो बीचे पीचितम आला निकारी है तो विक्राव करते हैं